केंब्रिज का किंग्स कॉलेज जून और अक्टूबर के बीच यहां स्टूडेंट कम और टूरिस्ट जादा दिखते हैं केंब्रिज उनिवर्सिटी में 31 कॉलेज हैं जो पूरे शहर में फैले हुए हैं कॉलेज के बाग में आम लोग भी तहर सकते हैं गर्मियों में यहां का नजारा बेहत खूपसूरत होता है जैसे यहां इमैनुल कॉलेज का कॉलेज के खूपसूरत गार्दन और इमारतों का सबसे अच्छा नजारा यहां नदी के पास से दिखता है कैम नदी से शेहर को नाम मिला है केम्बरिज यनी कैम पर बना पुल सेलानी हो या यहां रहने वाले पंट्स नाम की इन नाव में सेर करना हर किसी को पसंद है किंग हेंडरी आठवे ने यहां चैपल की खिड़कियों पर रंगीन कांच लगवाए इस कांच का पूरे इमारत में इस्तमाल हुआ है पुनर जागरन काल के दौरान इतने रंगीन कांच का इस्तमाल कहीं और नहीं हुआ कैम नदी पर 23 पुल हैं सबसे मशूर है ब्रिज ओफ साइज जिसका नाम वेनिस के मशूर पुल के नाम पर रखा गया है पंट्स भी वेनिस के गॉंडोला की याद दिलाते हैं ये नदी केवल एक मीटर गहरी है नाव चलाने के लिए एक लंबे डंडे का इस्तमाल होता है और देखने में ये जितना आसान लगता है तरसल उतना है नहीं इस नदी की खूबसूरती का लुथ उठाने के लिए लोग बोट ट्रिप करते हैं सेर भी हो और जानकारी भी मिल सके केम्रिज के बाजार में हमेशा रौनक रहती है तूरिस्ट यहां खरीदारी करना बेहद पसंद करते हैं बाजार में घुमने के बाद आप यहां के कैफे में जा सकते हैं केबल अंग्रेजों के मशूर टी टाइम यानी शाम में ही नहीं कभी भी आकर आप यहां चाए कॉफी पी सकते हैं और साथ ही स्कोन्स जैसी बेक की हुई चीजें खा सकते हैं कॉप्स क्रिस्टी कॉलेज के बाहर लगी ग्रास हॉपर क्लॉक पर लोगों का ध्यान खूब जाता है ये विशाल टिड़ा यहां समय को निगलता हुआ सा दिखता है ये वक्त के बीट जाने का प्रतीक है दे इगल शेहर का सबसे मशूर पब है पचास के दशक में यहां दो वेग्यानिकों ने डिएने सरचना की खोज की फ्रांसिस क्रिक और जेम्स वाटसन को इसके लिए नोबेल पुरसकार भी मिला यही वो बेंच है जहां बैट कर उन्होंने डिएने के बारे में एलान किया यह आज भी यहां रखा है कि लोग इस पर बैट सके गर्मियों में यहां के बियर गार्डन भरे रहते हैं यहां की स्थानिय बियर एल लेकर लोग एक साथ बैटते हैं स्टूरेंस हो या नोबेल विजेता, सेलानी हो या यहां रहने वाले